अगर आप ये आटा चक्की का बिजनस शिरू करने की सोच रहे हैं तो ये वीजियो आपके लिए है इस वीजियो में जाने आटा चक्की शिरू करने के लिए किन-किन बातों का ध्यान रखना होगा इस बिजनस को शुरू करने के लिए इस बात का खयाल रुखें कि आप जिस जगा दुकान कर रहे हैं वो बस्ती या कॉलनी में हो जिसे लोग आपकी शौप पर आकर आटा या अन्यक सामगरी को पिस्वा सकें दुकान की लंबाई चुडाई ठीक ठाक होनी चाहिए अगर आप किसी दुकान से किसी बिजनस को शुरू करते हैं तो कोशिश करें कि दुकान 18 बाई 15 वर्क फीट में हो यदि आप अपने घर से ही इस बिजनस को करने की सोच रहे हैं तो एक छोटे कमरे में भी इसकी शुरूआत कर सकते हैं यह व्यपार बहुत कम निवेश के साथ भी शुरू हो सकता है मशीनरी और उपकरनों की खरीतारी को मिला कर 1,5 लाग तककी इनवेस्ट होगा आमतोर पर 8 चक्की के लिए जो मशीने प्रचलन में हैं वो 25 से 50 जार तककी की केमत पर आ जाती हैं कच्चा माल और अन्य वस्तू में निवेश के लिए कम से कम एक लाग तक का बचट होना चाहिए भारत सरकार मुद्रायोचना के तहत ले लोन भारत सरकार की संस्था Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises द्वारा आटाचक के बिजनस शुरू करने के लिए लोन दिया जाता है इसके लिए आप एप्लाई कर सकते हैं चोटी तोर पर बिजनस करने के लिए किसी भी लाइसेंस के आवशकता नहीं पड़ेगी लेकिन अगर आप अपने उद्द्यों को बड़े पैमाने पर करने की सोच रहे हैं तो इन लाइसेंस के लिए एप्लाई करें व्यपार का नाम और रिजिस्ट्रेशन, GST रिजिस्ट्रेशन, Food Safety and Standards Authority of India से लाइसेंस तो दोस्तों इस तरह से आप अपना आटा चक्की का बिजनस शुरू कर सकते हैं और आप इसके बारे में और अधिक जानकारियां चाहते हैं जवाब अपना सवाल कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं हम जल्दी आपके तमाम सवालों का जवाब देनी की कोशिश करेंगे